यानि आपने करजा ले लिया था भईया एक सर्टिकेट भी देदीजेए जैसे शेर होल्डर को शेर सर्टिकेट वाईजा डिवेंचर होल्डर को डिवेंचर सर्टिकेट शे महीने के अंदर हेलो एब्रीवान मैं हूँ जैश राजगोर और स्वागत है आप सभी का इस नए इंट्रस्टिंग यूट्यूब वीडियो में दोस्तों हम पढ़ रहे हैं क्लास 12 का SPI नि सेक्रेटर्ल प्राक्टर्स ये है चाप्टर नमबर 4 इशू आफ डिवेंचर का लेक्शर नमबर 1 जी हाँ दोस्तों इशू अफ डिवेंचर ये है एक छोटा सा नन्हा मुन्हा सा चाप्टर और इस चाप्टर में से कुछी इंप कमपनी का लिया हुआ कर्ज है, डेट है, जिसको रीपे करती रहती है, यह कमपनी लॉंग टर्म के लिया हुआ अगर आप इस चानल पर नए है तो ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाईए, क्योंकि यहाँ आपको लगातार ऐसी informative वीडियो मिलते रहेंगे, आप playlist में जा सकते हैं, वहाँ पर आपको दोस्तों OCM Economics और SP के chapter wise वीडियो मिलते रहेंगे, तो बने रहेगा हमारे साथ अंतक, तो दोस्तों शुरुवात करते हैं, provisions for issue of debentures के साथ, कुल मिला करके 9 points का answer और आसानी से इसे याद करने के लिए, लिख के practice करने के लिए, और easily, board exam marks हासिल करने के लिए, हमारा short code है, Candid TP, Candid TP, Candid TP, जियां दोस्तों, provisions for issue of debentures, कैसे company debentures को issue करेगी, क्या प्रक्रिया होगी, उसी का ये answer है, आपके सामने, Candid TP, से create a debenture redemption reserve, इसके अलावा A से appoint of debenture trustees, इसके अलावा no voting rights, debenture certificate, I से impose restrictions, और D से once again debenture trustees can approach NCLT, ये अलग-अलग हम प्रक्रियाओं को समझ रहे हैं, provisions को समझ रहे हैं, आखिर में types of debentures, payment of interest and redemption, और punishment for contravention of provisions of the companies act, तो इस प्रकार, ये 9 points हैं, इन सभी points को बारी किसे इसी वीडियो में समझने वाले हैं, तो इस वीडियो को अंतक जरूर देखीगा, और लिख करके answer की जरूर practice कीजिएगा, issue of debentures के provisions, answer का नाम, Candid TP, Candid TP, Candid TP, चलिए, शुरू करते हैं, सबसे पहले, create debenture, redemption reserve, बहुत companies act, इसी को यहाँ पर महर लगाते हुए कह रहा है, company has to create a debenture, redemption reserve account out of profits of the company, available for payment of dividend, यानी, जो भी मुनाफा company कमाती है, उसमें से reserve थोड़ा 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 करके जमा करते रहिए, लोचा लपडा नहीं होना चाहिए, बाद में, ताकि आप dividend आसानी से दे सकें, this money can be used only for redemption of debentures, यहाँ, यह पैसा side में रख दीजिए, ताकि इसको आप redemption के लिए ही use कर सकें, as per company share capital and debentures, amendment rules 2019 कहते हैं, MC has removed debenture redemption reserve requirement for listed companies, यानी, जो company listed है, वह stock exchange के अंदर, उनको यह करने की जरुरत नहीं है, हाला कि जो listed नहीं है, बहुत risk रहता है, पैसा लेके डूप जाएंगी, त housing finance companies को भी इस reserve से दूर रखा गया है, बढ़ते हैं दोस्तों, आगे candid TP के अंदर, एसे point है, appointment of debenture trustees, जी हाँ, बहुत जरुरी होता है, कि trustees हों, जिनके भरोसे पर आपको लोन दे, कोई भी debenture holder, if the company issues prospectors और invites more than 500 people, 500 से जादा लोगों को आप invite कर रहे हो, कि आप भई, लोन दे दो, या debt दे दो, तो ऐसे में public orates member जो भी है, company has to appoint one or more debenture trustees, जिनका एक भरोसे मंद panel होगा, और debenture holder को भी विश्वास रहेगा, कि हाँ, यार की company डूबने वाली नहीं है, मेरे को time pay interest भी मिलता रहेगा, और debenture का repayment भी हो जाएगा, debenture trustees protect the interest of the debenture holders, company has to appoint trustees by entering into contract with them, called as debenture trust deed, उमीद करता हूँ दोस्तों, आसान सा point आप समझ गये होंगे, हम पढ़ रहे हैं, provisions, provisions for issue of debentures, answer का नाम, candid TP, answer का नाम, candid TP, and say no voting rights, भाया, preference shareholders को मिलेगा, तुमको थोड़ी मिलेगा, yes, याद रखिये दोस्तों, equity shareholders जो होते हैं, specific कुछ preference share जो होते हैं, उनको ही, ये voting का अधिकार है, debenture holder, तो भाई, loan देने वाला है, creditor है, इसको नहीं मिलने वाला, company cannot issue debentures with voting rights, debenture holders are creditors of the company, and so, they do not have voting rights, except in matters affecting them, तो यहाँ पर voting rights debenture holders को पिले हैं, आगे बढ़ते हैं, दोस्तों, अगला point है, candid के अनदर debenture certificate, company has to issue debenture certificate to the debenture holders, within 6 महिना of allotment of debentures, यानी, या एक certificate भी दे दीचे, जैसे shareholder को share certificate, वाईजा debenture holder को debenture certificate 6 महिने के अंदर दे आपड़ेगा, अगला, impose restriction ये point है, कुछ उसूल, कुछ आदर्श, कुछ restriction rules तो होते ही है, यहाँ पर भी है, when the debenture trustees of the opinion, that the assets of the company are insufficient or likely to become insufficient to redeem the principal amount of debentures, it may approach the NCLT, NCLT can order a company to restrict, incurring further liabilities, so as to protect the interest of the debenture holders, यानी, जो trustees को appoint किया था, starting में मैंने बताया, appoint trustees, तो उन trustees में से किसी को लगता है, कि यार मामला गडबड है, यह जो debenture holders है, इनका पैसा तो डूब जाएगा, company का कुछ ताल नहीं लग रहा है, company जो है, सही से चल नहीं रही, assets जो है, company के बेचके भी, पू तो यहाँ पर दोस्तों, वो restrict कर सकती है, एसी companies को कोई भी liabilities further create करने में, और यह protect करती है, debenture holders के interest को, ताकि बहुत कोई नुकसान किसी का ना हो जाए, अगली बात करें, अगर debenture trustees के एन अप्रोच, NCLT की तो बात same to same point की है, यहाँ पर NCLT जो है, इसको आसानी से अप्र law tribunal को address कर सकते हैं, debenture trustees have to redress the grievances of debenture holders, यानि उनको appointees के लिए कि debenture holders का वो लाब देख सकें, वो देख सकें कि भाईया कोई नुकसान तो उनका नहीं हो रहा है, if the company defaults in repaying the principal amount on maturity or defaults in paying interest there on, that debenture trustees can approach the national company law tribunal, यह बनाया है, इसलिए कि complaints or grievances, यानि problems को वहाँ पर दिया जा स के, NCLT and director defaulting company to repay the principal amount और interest याए, NCLT का सुनना ही पड़ेगा, company को कही न कहीं कुछ न कुछ करके बेच बाच के, price जो है, amount जो है, principal amount, जो main amount है debenture holders से लिया हुआ, वो लोटाना ही पड़ेगा, आज के साथ देना पड़ेगा, इस प्रकार दोस्तों, यह कुछ important points हम पढ़ र अलग-अलग प्रकार के debentures issue करती है, a company के न issue secured और unsecured debentures and fully और partly convertible debentures और non convertibly हमने पढ़ा है दोस्तों पहले, अलग-अलग प्रकार के debentures होते हैं, to issue convertible debentures, a special resolution has to be passed in the general meeting, all other debentures are redeemable in nature, यानि दोस्तों, यह जो type of debenture है न, वो भी provisions के अंदर बहुत matter करता है, कि आप point की, तो यहाँ पर याद रखिए payment of interest and redemption, बहुत ज्यादा जरूरी है कि बहुत कब आप pay करेंगे, interest कैसे pay करेंगे, कितना pay करेंगे, और redeem कभी होंगे debentures, a company shall redeem the debentures and pay the interest as per the terms and condition of their issue, तो जो लिखवा करके आपने लिया था, जिस शर्त पे आपने जो condition रखके आपने debentures से debt लिया था, या fund raise किया था, दोस्तों, वो आपको पूरा करना है, as the company आपका फर्ज है कि आप interest time to time दे और redeem भी time पर करें, इसके अलावा punishment for contravention of provisions of the company's act, अगर आपने कोई भी rules regulation को तोड़ दिया, तो आपके ऊपर कारवाई होगी, punishment तो दिया ही जाएगा, if the company fails to comply with any provisions of the company act, company act या rule के हिसाब से अगर आप नहीं चल रहे हैं, तो फिर आपके ऊपर कायदेशीर कारवाई केली जानार, yes, then the company and its officer shall be liable to pay fine or imprisonment or both as prescribed by that, तो यहाँ पर दोस्तों हमने 9 point का यह आसान सा answer देख लिया है, provisions for issue of debentures, हमारा short code है, candid, TP, candid, TPC, C से create debenture redemption reserve, appoint of debenture trustees, no voting rights, debenture certificate तो देना बड़ेगा, impose restrictions, D से debenture trustees can approach, NCLT, और types of debentures, T से P से 2 points, payment of interest and redemption, और आखिर में punishment, तो उमीद करना हो, सभी points आप लिख करके जरूर प्राक्टस करेंगे, और यह answer को जरूर अच्छे से revise कर लेंगे, लिख के प्राक्टस करना बहुत जरूरी है, क्योंकि याद रखिए, remember to repeat, to repeat to remember, तो आप याद रखिए कि वापस पढ़ना है, और वापस पढ़िए क्योंकि या answer को याद रखना है, चलिए, अब कुछ और अलग से चोटे मुटे provisions को देख लेते हैं, तो दोस्तों यह है कुछ और provisions जो company के share capital और debentures के आधार पर 2014 के rules के हिसाब से ब अब धी नहीं हो सकती, कुछी companies ऐसी है, जो 10 साल से ज्यादा का tenure ले सकती है debentures को raise करने के time पे, जैसे की infrastructure projects वाली companies है, companies permitted by the ministry of corporate affairs या central government या RBI से related कोई company है, तो वो issue कर सकती है debentures beyond a period of 10 years, otherwise दोस्तों 10 साल के अंदर ही आपको काम भिट कर देना है, इससे जो यह जुडी हुई companies हैं, जिनका मैंने अभी अभी नाम लिया, यह वाली भी company अगर issue कर रही है debentures, तो 30 साल के अंदर ही इनको redeem कर देना है, इसके अलावा दोस्तों दूसरा important point है, create a charge on assets, यह बहुत जरूरी है, secure debentures के case में, यहाँ पर charge on assets बहुत ही important है, उसकी subsidiary company और holding company का, तो value of charge should be adequate to cover the entire value of debentures issued, यानि किसी धी debenture holder का नुकसान नहीं होना चाहिए, आपको करजा दे रहे हैं, आपकी जरूरत के time पे, तो ऐसे में, उनक्या assets के उपर भी अधिकार create करना चाहिए, कल को अगर आप fail हो गए, पैसा देने में, तो वो asset जो है, वो ले लेंगे, the value of charge should be adequate, और साथी सा if a government company issues secure debentures, which are central or state government, यहाँ पे सरकारी मामलागर है, तो guarantee देनी पड़ेगी, then it need not create any charge on asset, वो guarantee दे देगी, तो फिर charge का कोई सवाल नहीं उड़ता है, इसके अलावा दोस्तों, appointment of debenture trustees, अभी अभी इमने पढ़ा, एक panel appoint कीजिए, जिनके भरोसे पर debenture holders, जो हैं, वो पैसा आपके लगा सकें, साथ इसाथ, इसमें trust deed वगएरा sign करा लिजिए, सारे rules regulation clear रखिए, कि भाया कितना ब्याज होगा, कैसा ब्याज होगा, कब देंगे आप, किस तरह से redemption होगा, यह सारी चीज़ें, आपको appointment of debenture trustees के सामने trust deed बना करके कर लेनी है, 60 दिनों का अनुमन जरुआत में भी पड़ा, companies के share capital और debenture के आधार पर भी, यहाँ पर debenture redemption reserve आपको create करना पड़ सकता है, company has to create a debenture redemption reserve account out of the profits, available for payment of debentures, तो बहुत ही simple से यह points है, company has to maintain at least 25% of the value of its outstanding debentures, यानि जो भी आपके outstanding debenture है, जो भरना बाकी है, जो पैसा देना बाकी outstanding है, तो यहाँ आपको 25% आपके मनाफिय में से रखना ही पड़ेगा in debentures के लिए, और reserve आपको create करना पड़ेगा, company has to invest or deposit on or before 30 April each year, a sum not less than 15% of the amount of its debentures maturing during the year ending 31st March, तो यह भी खास बात है कि 15% आपको invest करना है debentures के नाम पे, money from this account is used for redemption of debentures only, तो यह कुछ important 4 points से दोस्तों, उमीद करता आज का अंसर आपको समझ में आया होगा, जरूर इसके लिख करके practice कीजिए, हम ऐसे ही वीडियो लेकर आपके लिए आते रहेंगे लगातार, तो बने रहीगा इस चैनल पर हम मिलेंगे फिर एक बार कुछ और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए do like, share and subscribe